नमस्कार बात करते हैं रासिफल की और ये जो रासिफल रहेगा आपका ये मंगलवार के दिन के लिए रहेगा पांच नौमबर 2019 इस दिन सबसे बड़ा एक गोचरी वेवस्ता में प्रिवर्तन होने जा रहा है और वो लगबग आप सभी को पता होगा जैसे कि गुरू अपन खुद की रासि में प्रवेश करने वाले हैं पांच नौमबर 2019 को तो आपके लिए जो पांच नौमबर से लेकर मार्च यानि तीस मार्च तक का जो समय है वो विसेज परिवर्तन वाला रहेगा अब ये परिवर्तन आपके लगन और रासिक अनुसार सब के लिए अलग अल रासि का जो यहां पर रासिफल है यह चंदर रासि प्रादरित है तो आप इसको रासि के नुसार ही देखें सबसे पहले चर्चा करते हैं आपके लिए स्वास्ति की आप इस दिन काफी कुछाल जीहन जीएंगे आपका स्वास्ति काफी अच्छा रहेगा आप में बहुत सायक होंगे साथी साथ सुनिश्चित करें आप काम करने के साथ साथ प्रयाप्त विश्राम जरूर करते हों चर्चा करते हैं आपके लिए एमोसंस की भावनाएं अतितिवर लेकिन कुछ नियंतर्ण में जरूर रहेंगे आप काफी समिधन सील रहेंगे और दूसरों को आपका जो स्वागत है वो आप करेंगे अगर बात करें आपके लिए पर्सनल लाइफ की आज मित्रों और परिवार के साथ पिकनिक पर जाने के लिए बहुत ही अच्छा समय है आज आप काफी अच्छा भोजन भी करेंगे काफी अच्छे कपड़े पहनेंगे और दूसरो को काफी ज़्यादा पसंद भी आएगा और आपका जो वार्तलाफ है वो दूसरों को बहुत ज़्यादा प्रभावित करेगा युवाओं को दोस्तों और रिष्तिदारों से उपहार और सुबकामनाई प्राप्त हो सकती हैं आप इस दिन एक नए रिष्ते का आरंब भी कर सकते हैं बात करें अगर आपके लिए केरियर की तो आप कोई भी नया व्यावसायक निर्ने ले सकते हैं कहीं नया निवेश कर सकते हैं और विवादों को निप्टाने के लिए ये बहुत ही अच्छा समय है आप अपने परतिद्वन्दियों से दो कदम आगे रहेंगे नोक मात करने के लिए यह बहुत ही उत्तम समय है बात करें अगर आपactory यात्राओं की तो अनावसे की यात्राओं ना करें जिसके करन conflux आपको आर्थिक हानी हो सकती है आप किसे भी प्रकार के अजनबियोंस से दोश्ती बिल्कुल ना करें अगर चर्चा करें आपके लिए भागे की कानूनी मामलों में फैसले आपके विरुद जा सकते हैं आपके अपने आपको निराज कर सकते हैं इसलिए दूसरों से और अपने करेबी रिष्टेदारों से ज़्यादा उमीद न रखें बात करते हैं वर्षब रासी वाले जातकों के लिए सबसे पहले चर्चा कर लेते हैं आपके स्वास्त की आज आपके स्वास्ते में थोड़ा सा उतार जड़ाव हो सकता है इसलिए अपने आपको अधिक ठकाएं ना साथी साथ कोई छोटी बिमारी या फिर बहुत ज़्याद ओसदी द्वारा इलाज जरूर करें आपके स्वास्ते को अच्छा रखने के लिए आपको पूर्ण तया विश्राम की जरूरत जरूर रहेगी बात करें अगर आपके लिए इमोसंस की आपका जो विवहार है यानि आपके जो इमोसंस हैं वो काफी संतोष जनक रहेंगे हर आप क्या कह रहे हैं इस बात को लेकर विशेज सावधान रहें खास कर अपने करीबियों के साथ अपना कोई भी जो राज है वो साजा ना करें आप अपनी परसनल बात कोई भी साजा ना करें अपनी भावनाओं को उजागर करने के लिए अच्छा दिन नहीं है प्रिवार के सदर से आपको समर्थर देने में ऐस अक्सम रहेंगे अगर बात करें आपके लिए केरियर की तो फंड निवेस और वित के मामलों में थोड़े से सावधान रहें वेर्थ वस्तों पर अमाव से खर्च के संकेत हैं आपको कारी इस्तल पर अधिक जिम्मेदारी ग्रहन करनी पड़ सकती है बात करें अगर आपके लिए यात्राओं की कुछ ए परत्यसित कारनों की वज़े से अपनी यात्रा या छुटियों की जो योजना है वो आपको रद करनी पड़ सकती है बागे के अगर बात करें तो आपकी किसमत आपके पक्समिन नहीं है आपको किसी भी प्रकार की जोखिम लेने से निश्चित रूप से बचना होगा साथ ही अगर हम अब बात करें मिथुन रास्ये वाले जातकों के लिए रासी फलकी तो सबसे पहले अगर बात करें आपके लिए स्वास्ते की तो आपका स्वास्ते काफी अच्छा रहेगा स्वास्ते समंदी कोई भी आपको चिंता नहीं करनी है आप काफी उर्जावान महसूस करेंगे आप काफी आसावादी महसूस करेंगे अपने आपको प्रकर्ति का अगर आप सारा लेते हैं इस दिन यानि कोई प्राकर्ति की स्वास्ति लाप जरूर आपको होगा साथी साथ आप अपना जो कारिय है और मनोरंजन का जो आपके पास साधन है उनके बीच में संतुलन जरूर बनाए रखें या आपके स्वास्ते को विशेशलाब देगा बात करें अगर आपके लिए एमोसन के आप काफी फूर्तिले और आतुर रहेंगे आपका जो दिमाख है उसमें नए नए विचार आते रहेंगे पर्सनल लाइफ की जहां तक बात करें तो आप मिथुन रासी वाले जातकों के लिए आप आज का दिन अपने पुराने दोस्तों के साथ बिता सकते हैं प्रिवार के सदस से आपसे काफी खुश रहेंगे घर का वातावन बहुत ही अच्छा रहेगा अपने प्रियतम की समक्स प्यार का इजहार करने के लिए काफी अच्छा समय है बात करें अगर आपके लिए कैरियर की तो योजने बनाने और निर्ने लेने के लिए आज का दिन बहुत ही अच्छा है कारेले का वातावन सोम में रहेगा आपको व्यापार की नए छेत्रों में प्रोवेश करने का आउसर मिलेगा आप भोतिक और सुक्स वीदा की वस्तों पर पैसा कर सकते हैं अगर चर्चा करें आपके लिए यात्राओं की तो सहकर्मियों या दोस्तों के साथ अगर आप यात्रा करने निकलते हैं बहुती अच्छा रहेगा यात्रें आपको काफी उर्जावान और फूर्तिला बना देंगे अगर चर्चा करें आपके लिए भागे की आप जिन चीजों के होने का लंबे समय से इंतिजार कर रहे थे वो अब होने वाली हैं भगये पूर्टया आपके साथ रहेगा तो आपना जो डिसिजन है वो काफी सोच समझ कर ले अब बात करते हैं करक रासी वाले जातकों के लिए रासी फलकी देखे आपके अगर स्वास्त की बात करें तो आपके स्वास्ते में काफ़ी सुधार रहेगा आप तनाव के बाद दिन के अंत में आप काफ़ी सांती महसुस करेंगे साथ इसाथ आप सारिक और मानसिक रूप दोनों से आप तरोताजा और परसन महसुस जरूर करेंगे आज का दिन आपके लिए काफी अच्छा और अनुकूल रहेगा स्वास्ते की दरश्टी से अगर बात करें आपके लिए एमोसंस की तो आप जो विक्त करना चाते हैं यानि अपनी जो अभिवेक्ती है वो दूसरों के सामने आप खुल कर नहीं बता पाएंगे तो आपके लिए अभिवेक्ती के लिए अच्छा दिन नहीं है अगर चर्चा करें आपकी पर्सनल लाइफ की आज अपनी वानी को लेकर सावदान रहें आप कुछ ऐसे सब्द बोल सकते हैं जो किसी के दिल को दुखा सकते हैं आपके सब्द परिवार के बड़े सदस्यों को बहुत ज़्यदा कष्ट पहुँचा सकते हैं इसे ऐसे विक्ति कि और आकर्शित हो जाएंगे जिसके सोक इच्छाएं या अभिलासाएं आपके अनुरूप हो छोटे मोटे उपहार के साथ प्यार के दो सब्द आपके वैवाहिक जिवन में बीते हुए रोमांस को वापस लेकर आएंगे अगर चर्चा करें आपके लिए हो सकता है व्यापारी वरग किसी नए उद्द्यों की सुरुआत भी कर सकते हैं लेकिन आपको इनया अनुबंध करने से पहले अपने हस्ताक्सर या अपनी सहमती देते समये विशेश रूप से सोच विचार जरूर करने साथ इसाथ आपको व्यापार में बहुत लाप भी आज होने वाला है अगर चर्चा करें आज आपके लिए यात्राओं की यात्रा करने के लिए दिन काफी अनुकूल रहेगा उद्देश से पूर्ण अगर आप यात्रा करते हैं तो बहुती सकरात्मक प्रेणाम आपको मिलेंगे अगर चर्चा करें आपके लिए भाग्ये क आज आप काफी भागे साल रहेंगे आप जिस चीज को पानी की कोशिस करेंगे उसे हासिल करने में सफल रहेंगे अब चर्चा करते हैं सिंग रासी वाले जातकों के लिए रासी फल की सबसे पहले बात कर लेते हैं आपके स्वास्ते कि आपकी सहत काफी अच्छी रहेगी आप बहुत ज़्यादा फूर्ती महसुस करेंगे और सारीरक सहन सकती भी आपकी बहुत ही अच्छी रहेगी आने वाले दिनों में आपका सरीर जो है वो निरोगी रहेगा और आप काफी तंदरुस्त महसुस करेंगे आप कोई भी आकस्मिक होने वाले स्वास्ते समंदी समस्याओं से थोड़ा सा बचाव जरूर रखें अगर चर्चा करें आपके लिए एमोसंस की तो आपका सवेदन सील अध्यात्मिक पक्स पूरी तरह से आज उभर कर सामने आएगा सकरात्मक वर्दी के बावजुद आप थोड़ा सा बैचैन महसुस कर सकते हैं और दिन के अंत में थोड़ा सा सांती का जो अनुभवा वो थोड़ा कम रहेगा पर्सनल लाइफ की जहां तक बात है अपने हितेशियों अपने दोस्तों अपने रिष्टेदारों के साथ आप काफी गनिष्ट रूप से इस दिन जुड़े रहेंगे आपके निजी समंद्व में सुधार होगा योग्य ए विवाहित जो लोग हैं उनके विवाह के अच्छे प्रस्ताव मिलने की संकेत मिल रहे हैं ससुराल की ओर से आपको आर्थिक लाब होने की समावनर रहेगी अगर चर्चा करें सिंग राश्य वाले जातकों के लिए कैरियर की तो आपकी काम की स्थिते में काफी सुधार होगा आपकी वफादारी और मेहनत से काम करने की प्रकरती के वज़ए से आपको लोग बहुत ज़्यादा मानेता भी देंगे कारोबार करना बहुती लाबदायक रहेगा अगर कुछ नया करना चाहते हैं कुछ परिवर्तन करना चाहते हैं तो ये दिन आपके लिए विशेश परिवर्तन लेकर आएगा विशेश लाब आपको दिलाएगा निवेश और अचल संपत्ती में आपको आर्थिकलाब होने की समावना रहेगी आपके व्यापार में आपको नए ग्राहक जुडेंगे अगर चर्चा करें आपके लिए यात्राओं की परिवार की साथ धार्मिक इस्तलों की शेयर करना बहुत ही आपके लिए उत्तम रहेगा आपका जो मन है वो यात्राओं से सक्रिय उर्जावान और निर्मल बन जाएगा अगर बात करें आपके लिए भागे की आज आपके लिए उन भागे साली दिनों में से दिन एक है जब आपकी किस्मत आप पर पूरी तरह से महरबान रहेगी आप बहुत उंचाईयों को आज छोएंगे और जो चीज आपने सोची नहीं हो वो भी आज आपको प्राप्त हो सकेगी अब चलिए आगे बढ़ते हैं और इसी करम में हम चर्चा कर लेते हैं कन्या राश्ची वाले जातकों के लिए राशी फल की सबसे बहले चर्चा करते हैं कन्या राश्ची वाले जातकों की स्वास्ते की आज आपका स्वास्ते थोड़ा सा नरम रह सकता है ऐसान्त मन और आपकी जो रोग परतिरों तक समता है वो बहुती कम रहेगी, कमजोर रहेगी पित जैसे समस्याओं से आप पेडित हो सकते हैं आप काफी कमजोर महसुस करेंगे इसलिए अपने स्वास्ते का ध्यान जरूर रखें अगर आप बाहर सेर करने जाते हैं सुबह तो आपके लिए दिन बहुती अच्छा रहेगा आपको काफी निरासा और प्रेसानी का अनभव भी होगा तो अपने इमोसंस के मामले में आपका जो अतम विश्वास है उसमें भी कमी रहेगी बात करें अगर आपके लिए पर्सनल लाइफ की तो घर परिवार में जगडे होने की समावनर रहेगी आपका कोई अगर आप किसी से प्रेम करते हैं आपका प्यार अगर कोई तो वो आपसे दूरी बना सकता है समझ और तालमेल की कमी की वज़े से वाद विवाद और सत्रोता किसी से बढ़ सकते हैं वाहिक सुख का थोड़ा सा अभाव देखने को मिलेगा आज के दिन बात करें अगर आपके लिए केरियर की प्रिस्तियां थोड़ी कठिन हो सकते हैं गलत फ़र्मी होने की समावने हैं कारी इस तल पर आपको सैयोग कम मिलेगा संगर्ष का सामना करना पड़ सकता है कोई सकारात में काम नहीं हो पाएगा अपनी प्रियासों में सफलता प्राप करने के लिए आपको काफी महनत भी करनी होगी अगर बात करें आज आपके लिए यात्राओं की यात्रा करने के लिए आज का दिन आपके लिए सुब नहीं है बिना उद्देश से आप कहीं बटक सकते हैं आज केवल समय और सहन सकती की हानी आपकी निस्चित रूप से होगी अगर बात करें आपके लिए भागे की निस्चित ही आपका दिन सबसे ऐसुब दिनों में से एक है भागे का आपको कोई भी यहाँ पर लाब मिलता नहीं दिख रहा है अब चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं तुला राशी वाले जातकों के लिए राशी फल की सबसे पहले चर्चा करते हैं तुला राशी वाले जातकों के स्वास्ते की आज आपको जो है अच्छा स्वास्ते प्राप्त होगा स्वास्ते की दरश्टी से दिन बहुत ही अच्छा रहेगा आप काफी उरजावान होंगे जो सिले होंगे अगर आप कोई सार्रिक व्याम क सफल होंगे अगर बात करें आपके लिए पर्शनल लाइफ की मित्रों की साथ मिलाएगा जसना आपको अतिधिक आंदोलित करेगा यानि की आपको बहुत ही अंदर से एकसाइटमेंट देगा आपके अतीद से कोई आपके संपरक में आएगा जिससे आज का दिन आपका याद बन जाएगा अगर चर्चा करें आपके लिए केरियर की आकसमिक लाब होने की समावना अधिक दिख रही है किसी अनुकुल संप्रक के कारण आप अत्रिक्त आयर जित करने में सकसम रह सकते हैं मित्रों से पूरा सहयोग मिलेगा आपके कारी छेतर में आप बहुत ही तो आज का दिन आपके लिए काफी अच्छा रहेगा भागया आपका पूरा पूरा साथ देगा पिछले कुछ दिनों से आप जिन कारियों के प्यास कर रहे थे अब उनमें सफलता मिलने का समय आ गया है और इस सफलता में आपकी जो मित्र हैं वो भी आपकी महत्तोपून भूमी का निभाएंगे चलिए आगे बढ़ते हैं और चर्चा कर लेते हैं वरस्चिक राशी वाले जातकों के राशी फलकी सबसे पहले देख लेते हैं इनके स्वास्ते के बारे में आज का दिन स्वास्ते के दृष्टी से उत्तम रहेगा आप काफी द्रड़ सभाव और सहासी होंगे और आपका जो इसी वज़े से स्वास्ते है वो बहुत अच्छा रहेगा आप अपने जो नियम है स्वास्ते समंदी वो बहुत अच्छी तरह से लागू करेंगे और कोई नया एक्सरसाइज आप सुरू कर सकते हैं हेल्थ से समंदी अगर चर्चा करें आपके पर्शनल लाइफ की सामाजिक मेल मिलाव के लिए बहुत अच्छा दिन है, पारिवारिक जीवन काफी अच्छा रहेगा, अपने रिष्टे या समंधियों के साथ आप काफी खुशी महसुस करेंगे, आप अपने छोटे भाई बेहनों के परती अधिक जिम्मेदारी महसुस क कर सकते हैं, आज नए लोगों से मिलेंगे, आप किसी ऐसे वक्ति के संपरक में आ सकते हैं, जो भविस्य में आपके जीवन में प्रभाव शाली भूमी का निभाएगा, अगर चर्चा करें आपके लिए केरियर की, आज आपको केरियर से समंधित काफी अच्छी खबर मिल स अपने सबी कारियों में सफल भी होंगे, अगर चर्चा करें आपके लिए यात्राओं की, व्यावसाइक दोरे के लिए की गई यात्रा बहुती लाब दैक रहेगी, आपकी यात्रे आराम दैक और सफल साबित होंगी, अगर बात करें आपके भग्ये की, तो आज आपके पुरा साथ देगी, और कोई जो कारिया आपका पहले से अठका हुआ था, वो अब होने की पूरी-पूरी समावना यहां पर बन रही है, बात करते हैं धन्नु रासिवाले जातकों के लिए स्वास्थे की, अब जो मौसम है उसमें परिवर्तन हो रहा है, तो आपके लिए बहुत अच्छा स्वास्त लेकर आएगा, साथ ही गुरू का परियोटतन आपके लिए विसेश लाब देगा स्वास्ते में, स्वास्ते से समंधित आपको काफी सारे नए आपकुछ कर सकते हैं, जिससे आपको बहुत ज्यादा लाब मिलेगा, अगर बात करें आपके लिए इ अगर बात करें परिशनल लाइफ की तो पारिवारिक वातावन आपका सुहार्द भून रहेगा प्रेम समंदों में आप काफी अच्छा कर पाएंगे घर पर विश्राम करने के लिए बहुत अच्छा दिन है सभी प्रकार की जो टक्राव की स्थितियां मनती ही किसी दूसरों के साथ उनसे आप बचें, साथे साथ कुछ घरेलू वस्तों की खरीद आप कर सकते हैं आज बहुत अच्छा रहेगा, केरियर के मामले में बात करें तो आप उठ्सा से भरे रहेगे अपने कारिये को पूरी निपूनता से आप कर सकते हैं आपको केरियर समंधी एक अच्छा अफसर मिलने की समावना बन रही है धन समंधी लाब की संकेत मिल रहे हैं संचार मद्यम या जन संपरक समंधित कारियों में जो लोग जुड़े हैं उनसे आपको यस प्राप्त होगा अगर बात करें आपके लिए यात्राओं की कुछ समय के लिए अपनी बोरियत पर काबू पाने के लिए आप यात्रा कर सकते हैं और आप यात्रा करने के बाद काफी उत्साहित महसूस करेंगे अगर बात करें आपके लिए भागय की किसमत आज आपका पूरा-पूरा साथ देगी आपके सबी कारियों में भागय का ए कोई नया कारिये शुरू कर सकते हैं, नई कोई हेल्थ के एक्सरसाइज शुरू कर सकते हैं, आपको बाहर की जो गतिवी दिया, आउटडोर जो आपकी एक्टिविटीज हैं, स्वास्ते को लेकर वो बहुती अच्छा लाब देंगी, अगर आप योग और ध्यान का सारा लेत जाएंगे, जो आपको थोड़ी देर के लिए रहेगी, बाद में आप उससे उबर भी जाएंगे, तो आप अपना धैरिये ना खोएं तो बहुती अच्छा रहेगा, बात करें अगर आपके लिए पर्शनल लाइफ की, तो घर पर हो रहेए किसी भी पर्शंग में आपकी उपस्ति अनिवारी रहेगी, आपको काफी खुसी भी होगी, आप अपने मित्रों के साथ अपनी इस खुसी को बार सकते हैं, आपको किसी करीबी से एय परतैसित उभार प्राप्त हो सकता है, आप अपने पती या पतनी के साथ प्रेम भरहेपलों का आनंद ले सकते हैं, अ अपने बच्चों के भविशे के लिए विसेश कुछ फंडो में आपने वेस कर सकते हैं पैसे का, अगर बात करें आपके लिए यात्राओं की, कुछ बादाओं के अलावा आपकी यात्राओं आपको लाब देंगी, यात्रा करते समय आपको थोड़ी सी सावधानी जरूर रहेगा वेक्तिक तोर व्यावसाइक तोर पर आहलात आपके लिए काफ़े अनुकूल रहेगे आपका विश्वास है कि आप और अधिक के लायक हैं तो आपको जो चीज है वो एक्स्ट्रा भी मिलेगी बात करते हैं कुम राशी वाले जातकों के लिए राशी फल की सबसे पहले चर्चा करते हैं आपके स्वास्ते की आज आपके स्वास्ते के परती आपके जो मन है उसके अंदर काफी आवेग रहेगा आपके अंदर एक बहुती अच्छी उर्जा रहेगी पॉजिटिव नहीं बनाएं तो आपको बहुत लाब मिलेगा बात करें अगर आपके लिए इमोशन्स की आज आपका मूड काफी उत्साहित रहेगा आतम विश्वाज अपने चरम पर रहेगा जिसका आप अगर सुदुपियों करना चाते हैं तो आप जरूर करें अगर चर्चा करें आपके लिए पर्शनल लाइफ की तो आपको रूमांस के बहुत सारे अवसर मिलेंगे आपके जो प्रेम समंद्य उनमें आपको विशेश सफलता मिलने के योग दिख रहे हैं आप अपने प्रिये की साथ कठोर सब्दों का प्रियोग ना करें वरना आपको उनसे थोड़ा सा वियोग हो सकता है आप अपने प्रिवार के सदस्यों के साथ अपना समय काफी अच्छे से बिता पाएंगे अगर बात करें आपके लिए केरियर की तो आपके केरियर में आपक नया जो मोड आएगा और उसमें आपके लिए काफी दरवाजे अब खुल जाएंगे व्यावसाइक दरश्टी से उत्तम समय है आपको काफी लाब होगा इसके लावा आपकी जो उर्जा है आपकी जो सार्रिक उर्जा है उसको आप अगर अपने काम में यूज करते हैं तो आपके लिए और भी अच्छा रहेगा अगर बात करें आपके लिए यात्राओं की तो धार्मिक और अन्य कोई भी अगर यात्रा करते हैं तो आज आपको काफी अनुकूल प्रिनाम मिलेंगे भागे की बात करें तो भागे आपका पूरा-पूरा साथ देगा और कोई भी जो लंबित मामला है पहले का जो आपको पहले पूरा नहीं हो पाया था वो अब भागे की साहिता से आपका पूरा होगा चलिए अब बात कर लेते हैं हमारी जो अबारवी रास्य यानि अंतिम रास्य मीन के बारे में और मीन रास्य वाले जाजकों के लिए चर्चा करते हैं सबसे पहले स्वास्ते की आप आज काफी भारी भोजन करने से बचें वरना आपको पेट से समंदित कोई समस्या हो सकती है आपकी स्वास्ति समंदी चिंताएं आपकी अन्य समस्याओं का कारण बन सकती हैं उदासीन तकी थोड़ी सी परवर्ती रहेगी यात्रा करते समय विशेज सत्रक रहने की आल सेकता रहेगी बात करें अगर आपके लिए इमोसंस की आज थोड़ा सा सांत रहेगी तो अच्छा रहेगा सामंद से पूर्ण वातावन बनाए रखने की कोशिस जरूर करें दूसरों के साथ अपनी भावनों को साजा करने के लिए समय बिलकुल भे उप्युक्त नहीं है अगर बात करें आपके लिए परसनल लाइफ की तो आपका अपने जिवन साते की साथ मतभेद हो सकता है आपके मन की सामन निशांती घरेलू प्रिस्तितियों की वज़े से भंग हो जाएगी आपके साथ कोई भी छलकपट कर सकता है दोस्ति की आड में कोई भी दुस्मन आपके विश्वास के साथ चलकर सकता है दोखा दे सकता है तो आपको सावदानी रखनी पड़ेगी अगर बात करें आपके लिए केरियर की तो वित्तिये मामलों के लिए समय बिलकुल भी अच्छा नहीं है निवेश समंदी कोई भी महत्वों निर्ने आज के दिन जरूर इस्तगित कर दें आपके प्रबंदक आपको अत्रिक्त जिम्मेदारें सोंप सकते हैं जो आपको निभाने भी पड़ेंगी अगर बात करें आपके लिए यात्राओं की आज यात्राएं काफी लाप प्रद रहेंगी यात्राएं करने से आपको बहुती लाप मिलेगा अगर भाग्य की बात करें तो आप कोई भी परमुख निर्ने अगर लेंगे तो आपका भागय आपका पूरा-पूरा साथ देगा अगर हालात आपके पक्स में नहीं है तो भी आज आपका भागय पूरी तरह से आप पर मेहरबान रहेगा धन्यवाद